वेलकम फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल में। आज हम vaidik math की सहायता से फास्ट कैलकुलेशन के लिए एक और नई ट्रिक सीखेंगे। इस ट्रिक में हम सीखेंगे कि कुछ स्पेशल नंबर होते हैं, स्पेसिफिक नंबर होते हैं, उनमें से हम किसी भी संख्या को बहुत ही जल्दी कैसे घटा सकते हैं, कैसे सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं। सिंपली तो अपन जो ट्रिक अपनाते हैं, जो अपन मेथड अपनाते हैं वही होती है, बट फास्ट करने के लिए हम कैसे क्या यूज़ करें कि विद इन सेकेंड हमारा आंसर आ जाए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। इस ट्रिक का जो vaidik math में संस्कृत में नाम होता है वो होता है निकलिम नौतः चरमम दस्तः। इसका जो इंग्लिश में अगर मतलब जानने की हम कोशिश करें तो ये होता है आपका last one is ten and remaining is nine. जब हम एग्जाम्पल लेके समझेंगे तो आपका आपको इसका भी मतलब पूरी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो मैं आपको बता देता हूँ कि जो स्पेसिफिक नंबर हैं जिनमें से हमें घटाना है वो है हमारे ten, hundred and so on. तो इसका मतलब है वन और उसके आगे ज़ीरो। तो ऐसे जो नंबर होते हैं उनमें से किसी संख्या को बहुत ही जल्दी कैसे घटाया जा सकता है वो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। तो हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम लेते हैं, मान लीजिए कि हंड्रेड है और हमको यहाँ पे थर्टी थ्री माइनस करना है। तो थर्टी थ्री माइनस करना है, या आप सिंपली जो है जैसे करते हो वैसे भी कर सकते हो। ये छोटा सा है इसीलिए हम इसको ट्रिक से करेंगे जिससे आपको समझ में आ जाए। तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि निकलिम नौता चरमम दस्ता, मतलब जो लास्ट वन है वो टेन होना चाहिए। मतलब हम लास्ट वाले में क्या जोड़ें कि आपका दस आ जाए, तो सात जोड़ेंगे ऑब्वियसली, तो ये सात आ जाएगा नीचे। एंड उसके बाद जितने भी हैं उसमें नाइन, नाइन आना है कि कितना जोड़ें कि नाइन आ जाए, तो ये थ्री है, और कितना जोड़ें कि इसमें नाइन आ जाए तो सिक्स जोड़ेंगे, तो आपका जो आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, सिक्सटी सेवन आ जाएगा। ऐसे ही अगर आप थाउजेंड ले लें, थाउजेंड में से आप ट्वेंटी फाइव अगर माइनस करते हैं तो आप यहाँ पे देख लीजिए कि लास्ट वन है जो वो क्या होना चाहिए, टेन होना चाहिए। तो फाइव में हम क्या जोड़ें कि टेन आ जाए, तो फाइव में हम जोड़ेंगे फाइव तभी टेन होगा। एंड हम नाइन में क्या, टू में क्या जोड़ें कि हमारा नाइन आ जाए, तो टू में हम जोड़ेंगे सेवन कि हमारा नाइन आ जाएगा। एंड यहाँ पे ये बचा तो यहाँ पे ज़ीरो रख सकते हैं। तो नाइन ज़ीरो में क्या जोड़ें कि नाइन आ जाए, तो नाइन ही जोड़ेंगे, तो हमारा जो आंसर आ जाएगा नाइन सेवेंटी फाइव। हम ज़ीरो तक ही करते हैं, वन को नहीं काउंट करते हैं, ये आपको याद रखना है। तो चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए कि दस हज़ार है, दस हज़ार में से हमें थ्री सेवेंटी टू को माइनस करना है। तो जब हम माइनस करेंगे तो लास्ट वन को टेन, तो हम दो में क्या जोड़ें कि दस आ जाए, दो में हम क्या जोड़ें कि दस आ जाए तो आठ आ जाएगा। सात में हम क्या जोड़ें कि नौ आ जाए तो दो आ जाएगा। तीन में हम क्या जोड़ें कि नौ आ जाए तो हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पे सिक्स आ जाएगा। एंड यहाँ पे ज़ीरो होगा तो ज़ीरो में क्या जोड़ें कि नाइन आ जाए तो ये नाइन आ जाएगा।
तो ये जो आपका हो जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। ये आप बिना देखे भी बता सकते हो, बिना कॉपी में लिखे हुए, बिना कलम चलाए भी इसको आराम से फाइंड आउट कर सकते हो। तो नेक्स्ट एक और ले लेते हैं, कुछ बड़ा ले लेते हैं अपन, लाखों में ले लेते हैं। यहाँ पे घटाते हैं थ्री सेवन फाइव सेवन, ठीक है। ये मैंने ऐसे ही ले लिया है अपने आप से। तो लास्ट वन क्या होना चाहिए, टेन। तो टेन सात में कितना जोड़ें कि टेन आ जाए, थ्री जोड़ेंगे। फाइव में कितना जोड़ें कि नाइन आ जाए, तो फोर, क्योंकि लास्ट वन टेन होता है, ठीक है, बाकी सबको नाइन करना रहता है। समझ में आ गया, यही आपको याद रखना है यहाँ पे। तो सेवन में हमने जोड़ा कितना, थ्री, तो टेन हो जाएगा। फाइव में कितना जोड़ा कि नाइन हो जाए, फोर। सेवन में कितना जोड़ें कि नाइन हो जाए, तो टू। और थ्री में कितना जोड़े नाइन कि नाइन हो जाए, तो सिक्स। एंड यहाँ पे ज़ीरो रहेगा, तो यहाँ पे ज़ीरो में कितना जोड़ें कि नाइन हो जाए, तो नाइन। तो आपका nine six two four three ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस ट्रिक को अगर आप अपने जो कैलकुलेशन है उसमें यूज़ करेंगे, आप अपने जो किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उस तैयारी में आप इसको बीच-बीच में अगर जैसे जो आपके सब्सट्रैक्शन आते हैं वो इस तरीके से अपन करेंगे तो आपके सेकंड बचेंगे। मान लीजिए आप कोई सवाल तीस सेकंड में करते हो तो आप उसको बीस सेकंड में कर पाओगे, तो आपके दस-दस सेकंड करके काफ़ी आपका टाइम बच जाएगा। एंड आपको जो परीक्षा में टाइम कम पड़ जाता है वो टाइम कम टाइम नहीं पड़ेगा। तो आप इस ट्रिक को ज़रूर सीखें और ऐसे ही हम आपके लिए ट्रिक्स वगैरह लाते रहते हैं। रेलवेज़ के पेपर मैं सॉल्व करवा ही रहा हूँ आपको, एसएससी के पेपर सॉल्व करवाने वाला हूँ। तो आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर, अगर कुछ प्रॉब्लम लगता है, वीडियो नहीं चल रहा है या कोई और प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके बताएँ। अगर कुछ अच्छा लगा है तो वो भी हमें कमेंट में लिखें। अगर समझ में नहीं आया है तो वीडियो को दो तीन बार देखें। जब आप दो तीन बार देखेंगे तो आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएगा। तो आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।